हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। WWE और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV india को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को लास्ट तक देखें बिना स्किप किए। तीन WWE superstar जिनकी Night of Champions 2023 में हार की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। WWE में इस वक्त Night of Champions 2023 को लेकर बिल्डअप जारी है। इस साल Night of Champions के लिए अभी तक चार मैचों का ऐलान किया जा चुका है। बता दें, इस इवेंट का आयोजन 27 मई 2023 को सऊदी अरब में किया जाना है। Night of Champions के लिए मैचों का ऐलान होने के बाद से ही फैंस इन मुकाबलों के नतीजों का अनुमान लगाने लगे हैं। ऐसा लग रहा है कि कुछ बड़े सुपरस्टारों को इस इवेंट में हार का सामना करना पड़ सकता है। इस आर्टिकल में हम ऐसे तीन WWE superstars का जिक्र करने वाले हैं जिनके WWE Night of Champions 2023 में हार की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। नंबर तीन, WWE Night of Champions 2023 में मुस्तफ़ा अली की हार की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। जी हाँ दोस्तों, मुस्तफ़ा अली ने इस हफ्ते रॉ में बैटल रॉयल मैच जीतकर Night of Champions 2023 में गुंथर के खिलाफ आईसीसी चैंपियनशिप मैच में जगह बनाई थी। देखा जाए तो इस इवेंट में मुस्तफ़ा अली के पास आईसीसी चैंपियन बनने का शानदार मौका होगा। हालांकि Night of Champions में अली की जीत की संभावना काफ़ी कम है। ऐसा इसलिए है क्योंकि Night of Champions में मुस्तफ़ा अली का गुंथर जैसे तगड़े सुपरस्टार से सामना होना है। गुंथर अपने मेन रोस्टर करियर के दौरान अभी तक अनडिफीटेड रहे हैं और वो Braun Strowman, Drew McIntyre, Sheamus जैसे कई बड़े सुपरस्टार को हरा चुके हैं। यही कारण है कि ऐसा लग रहा है कि गुंथर इस इवेंट में मुस्तफ़ा अली को हराने में कामयाब रहेंगे। नंबर दो, WWE superstar AJ Styles. जी हाँ दोस्तों, WWE Night of Champions में वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप टूर्नामेंट के फाइनल में सेथ रॉलिंस का एजे स्टाइल्स से सामना होना है। बता दें, वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप टूर्नामेंट का ऐलान होने के बाद से ही सेथ रॉलिंस के पहला चैंपियन बनने की अफवाहें सामने आने लगी थीं। यही नहीं, सेथ रॉलिंस के पास इस वक्त एजे स्टाइल से ज़्यादा मोमेंटम है। इस वजह से एजे स्टाइल के Night of Champions में होने जा रहे वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप टूर्नामेंट के फाइनल में सेथ रॉलिंस से हारने की संभावना लग रही है। बता दें, कई फैंस एजे स्टाइल को पहला वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन बनते हुए देखना चाहते हैं। यही कारण है कि ये देखना रोचक होगा कि एजे स्टाइल की हार होने पर इन फैंस की क्या प्रतिक्रिया होती है। नंबर एक, WWE superstar Cody Rhodes. WWE ने Night of Champions के लिए Brock Lesnar versus Cody Rhodes rematch का ऐलान कर दिया है। इन दोनों सुपरस्टारों के बीच हुए पहले मुकाबले में कोडी रोड्स की जीत हुई थी। देखा जाए तो WWE शायद ही कोडी रोड्स को लगातार दूसरे मैच में brock Lesnar को हारने देगी। ऐसा इसलिए है क्योंकि WWE में लगातार हार से बीस्ट की छवि को काफ़ी नुकसान पहुंचेगा। यही कारण है कि Night of Champions में brock Lesnar द्वारा कोडी रोड्स को हराए जाने की संभावना ज़्यादा लग रही है। संभव है इस मैच के बाद भी brock Lesnar और कोडी रोड्स के बीच दुश्मनी जारी रह सकती है।
और किसी बड़े इवेंट में तीसरा मैच कराते हुए आखिरकार इस हाई प्रोफाइल फ्यूड को समाप्त किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, WWE और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV india को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारी वीडियो पर अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।